आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, आज का हमारा प्रश्न है कि एक दुकानदार अपने माल को CP से 35 प्रतिशत ऊपर रखता है और ग्राहक को 23 प्रतिशत छूट देता है। खरीदने के समय वह एक किलो के बजाय 1120 ग्राम का उपयोग करता है और सामान बेचने के समय वह एक किलो के बदले 880 ग्राम वजन यूज़ देता है। उसका लाभ प्रतिशत क्या है? यहाँ पे हमें विकल्प दिए हैं। हमारा पहला विकल्प दिया हुआ है हमें पैंतीस दशमलव छः प्रतिशत, दूसरा विकल्प है हमारे पास अट्ठारह दशमलव एक नौ प्रतिशत, तीसरा विकल्प है तैतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, चौथा विकल्प है उन्नीस दशमलव तीन प्रतिशत। अब देखते हैं हम यहाँ पे सबसे पहले मान लेते हैं कि जो दुकानदार है, दुकानदार दुकानदार ने एक्स किलो किलो माल खरीदा माल खरीदा। उसने एक्स किलो माल खरीद लिया। अब उन्होंने असली उसका CP क्या होगा यहाँ से? असली जो क्रय मूल्य है वो क्या हो जाएगा? वो एक हज़ार की बजाय क्या खरीदता है? 1120 ग्राम। तो यानी कि एक हज़ार बटे ग्यारह सौ बीस गुणा एक्स ये हो जाएगा। उसके बाद उसका जो अंकित मूल्य है वो क्या है यहाँ से? अंकित मूल्य। वो क्या करता है? पैंतीस प्रतिशत ऊपर रखता है CP से। अंकित मूल्य क्या हो जाएगा? पैंतीस प्रतिशत ऊपर होगा। एक जमा पैंत बटे सौ गुणा क्रय मूल्य ये आ जाएगा अंकित मूल्य। ये हमारा अंकित मूल्य है एक सौ पैंतीस बटे सौ गुणा एक हजार बटे ग्यारह सौ बीस। एक्स बराबर आ जाएगा तेरह सौ पचास बटे ग्यारह सौ बीस एक्स। यह आ जाएगा हमारा अंकित मूल्य। उसके बाद उसने छूट दी है, तेईस प्रतिशत की छूट दी है। अब उसने अपने इस पे कितने प्रतिशत की दी है छूट? बराबर है तेईस प्रतिशत की छूट दी है। अब छूट देने के बाद उसका जो एसपी है यानी कि विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? विक्रय मूल्य छूट देने के बाद, छूट देने के बाद क्या होगा विक्रय मूल्य? यहाँ से एक माइनस तेईस बटे छूट को माइनस करते हैं गुना जो हमारा अंकित मूल्य है तेरह सौ पचास बटे ग्यारह सौ बीस एक्स, ये हो जाएगा यहाँ से सतहत्तर बटे सौ गुणा तेरह सौ पचास बटे ग्यारह सौ बीस एक्स। ये आ गया हमारा विक्रय मूल्य। अब असली विक्रय मूल्य क्या होगा? क्योंकि वो एक हज़ार की बजाय, एक हज़ार ग्राम की बजाय वहाँ पे आठ सौ अस्सी ग्राम बेच रहा है तो असली विक्रय मूल्य विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? सतहत्तर बटे सौ गुणा तेरह सौ पचास बटे ग्यारह सौ बीस एक्स। यहाँ पे क्या दे रहा वो एक हज़ार के बदले यहाँ पे आठ सौ अस्सी दे रहा है तो ये आ जाएगा यहाँ से सतहत्तर गुना एक सौ पैंतीस एक्स बटे यहाँ से आ जाएगा नौ हज़ार आठ सौ छप्पन एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा एक दशमलव ज़ीरो पाँच चार सात एक्स। ये हमारा विक्रय मूल्य आ गया, क्रय मूल्य आ गया। अब हम लाभ निकालते हैं। लाभ बराबर क्या हो जाएगा? विक्रय मूल्य, लाभ प्रतिशत निकालना है तो विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य को घटा रहे हैं, एक हज़ार बटे ग्यारह सौ बीस एक्स था और भाग में क्या था हमारा हमेशा क्रय मूल्य एक हज़ार बटे ग्यारह सौ बीस गुणा सौ, यह आ जाएगा हमारा लाभ प्रतिशत निकाल रहे हैं। तो यहाँ से इसको हल करते हैं अब। यहाँ से हल करेंगे, ये आ जाएगा एक दशमलव ज़ीरो पाँच चार सात में से इसका मान आता है ज़ीरो दशमलव आठ नौ तीन बटे, क्योंकि यहाँ पे भी x था, ये x से कैंसिल होके यहाँ पे बच जाएगा ज़ीरो पॉइंट आठ नौ तीन गुणा सौ। तो ये आ जाएगा हमारा क्रय मूल्य ज़ीरो दशमलव एक आठ एक नौ गुणा सौ, यानी कि ये आ जाएगा अठारह दशमलव एक नौ प्रतिशत। तो यहाँ से हमारा कौन सा विकल्प है जो सही हो रहा है? हमारा दूसरा विकल्प है अठारह दशमलव एक नौ प्रतिशत, ये सही है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।